तो T20 World Cup में पाकिस्तान के शर्मनाक प्रदर्शन के बाद से कप्तान बावाराजम सभी खिलाडियों के निशाने पर है और इस बीज भारत के पूर महान बल्लेवाज गौतम गंबीर ने तीका हमला बोला है पाकिस्तान के कप्तान बावाराजम पर और उन्हें बावाराजम क गौतम गंबीर ने शैल फिसह बतायाया और उन्हें का उन्हें पहले खुद के बारे में नहीं बलकि टीम के बारे में सोचना चाहिए बावाराजम की Она कहां करते हुए गौतम गंबीर ने कमेंटरी दोरान का मेरे विचार में सबसे पहले आप अपने बजाए पाकिस्तान के लिए पारी की शुरुवात करना और इतने सारे विकॉड बनाना असान है अगर आप लीडर बनना चाते हैं तो आपको अपनी टीम के बारे में सोचना होगा तो इस तरह की कमेंटरी के दोरान बयान देते हुए गौतम गंबीर ने बाबर आजम को एक स्वार्त कि कप्तान बताया है जो टीम से उपर खुद को रखते हैं और खुद के बारे में ज्यादा सोचते हैं ना कि टीम के बारे में